अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ झटपट तैयार होने वाले matanjan की रेसिपी। जिस तरह से हम शादियों में matanjan खाते हैं, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट में भी और लुक में भी। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। पास ही बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन, मैं उसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ कप के बराबर देसी घी। आप चाहें तो ऑयल या कोई भी घी जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुछ हरी इलायचियाँ और कुछ लौंग। और यहाँ पे ऑयल को जो है वो मैं थोड़ा सा गर्म होने दूँगी, ज़्यादा गर्म नहीं करना। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो कप के बराबर चीनी। देखिए दो कप के बराबर मैंने चीनी ऐड कर दी है। अब हम इसकी चाशनी जो है वो तैयार करेंगे। इसको हल्का सा हम लोग गर्म करेंगे और हम आ, इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है कि हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे चाशनी के लिए, हम इसमें दूध ऐड करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने इसमें दूध ऐड किया है। ये अब चाशनी जो है वो हमारी रेडी हो चुकी है और अब हम इसमें बॉइल्ड किए हुए चावल जो हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। चावल ऐड करने के बाद हम इसे चाशनी में जो है अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद चाशनी का जो भी पानी है वो हम अच्छे तरीके से ड्राई कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने कुछ चावल जो थे वो थोड़े से चावल सेपरेट कर लिए थे और उनको तीन हिस्सों में डिवाइड किया है और उनमें मैंने फूड कलर जो है वो ऐड कर दिया है। ये देखें यहाँ पे चाशनी जो है अच्छे तरीके से ड्राई हो चुकी थी। तो यहाँ पे मैंने जिन चावलों में फूड कलर ऐड किया था वो मैं यहाँ पे रख रही हूँ। आप चाहें तो डायरेक्ट फूड कलर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद मेरे पास है यहाँ पे कुछ अशरफियाँ जो मैं यहाँ पे इसमें ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ किशमिश। देखिए यहाँ पे मैंने इसमें किशमिश ऐड कर दी है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी बादाम और काजू। बादाम और काजू ऐड करने के बाद यहाँ पे मेरे पास कुछ और भी ड्राई फ्रूट्स थे जो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। आप अब चाहें तो अपनी मर्ज़ी से जितने भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हैं वो ऐड कर लें। ऐड करने के बाद अब हम इसे बंद करके रख देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। ये देखें जी दस मिनट हो चुके हैं। चावल जो है वो बिल्कुल बनकर रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। ये देखें इस तरीके से। ये देखें जी मज़ेदार सा matanjan जो है वो बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो इसे ज़रूर ट्राई किया करें और मुझे इसका फ़ीडबैक दिया करें।